दोस्तों WhatsApp एक नया फीचर लेकर आ गया है एंड्रॉइड यूजर्स के लिए। पहले दोस्तों ये फीचर मिलता था iOS users को, मतलब एप्पल यूजर्स को ये फीचर मिलता था WhatsApp में, और अब ये आपको मिलने लगा है। लेकिन दोस्तों ये फीचर अभी रोल आउट किया है WhatsApp ने बीटा यूजर्स के लिए। लेकिन दोस्तों फिर भी आप इस फीचर को यूज कर सकते हो। कैसे यूज कर सकते हो, क्या ये नया फीचर है, वो सब बताने वाला हूं मैं इसी वीडियो में। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों ये वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। नीचे दोस्तों आपको लाइक का बटन मिल जाएगा, उसे दबा के उसे नीला कर दीजिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मेरा नाम है दीपक और DK Tech Hindi की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप इस नए फीचर को यूज कर सकते हैं अपने WhatsApp पर। दोस्तों इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको जाना होगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जैसे ही दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाओगे तो वहां पे दोस्तों WhatsApp के बीटा वर्जन का आपको अपडेट मिल जाएगा, वहां पे लिंक मिल जाएगा। जैसे ही दोस्तों आप उस लिंक पर जाओगे वहां पे दोस्तों आप अपने WhatsApp को सीधे ही अपडेट कर पाओगे। तो वहां पे दोस्तों आप अपने WhatsApp को अपडेट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से इस नए फीचर को आप यूज कर पाओगे। दोस्तों WhatsApp के इस नए फीचर का नाम है swipe to reply. दोस्तों पहले ही फीचर आपको मिलता था iOS device में, लेकिन अब ये फीचर आ गया है एंड्रॉइड यूजर्स के लिए भी। यहाँ पे दोस्तों जो फीचर है बहुत ही कमाल का है। पहले दोस्तों अगर आपको किसी भी चैट में या फिर किसी भी ग्रुप में किसी भी मैसेज का, किसी भी इंडिविजुअल मैसेज का रिप्लाई करना होता था तो वहां पे आपको टैब होल्ड करना पड़ता था किसी भी मैसेज को, और उसके बाद आप उसका रिप्लाई कर पाते थे। लेकिन यहाँ पे दोस्तों अब ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब दोस्तों नया फीचर आ गया है जो कि है swipe to reply. इसके लिए दोस्तों आपको उस मैसेज को बस स्वाइप करना है और आप जो है उसका रिप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों ये बहुत ही कमाल का, बहुत ही ईजी स्टेप हो गया है। अगर आपको किसी भी मैसेज का रिप्लाई करना है, बस स्वाइप करना है और उसका रिप्लाई कर देना है। तो ये बहुत ही आसान और बहुत ही फास्ट हो गया है। अब आपको किसी भी मैसेज को वहां पे होल्ड करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे बस आप स्वाइप करोगे और यहाँ पे रिप्लाई कर पाओगे। तो ये बहुत ही कमाल का फीचर है। दोस्तों मुझे कमेंट्स करके जरूर से बताइएगा कि ये फीचर आपको कैसा लगा है। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और दोस्तों हमारे बेल आइकन को दबाकर आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की सब नोटिफिकेशन पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।